मैंने यह USB to HDMI पर्चेज किया था अपने लैप्टॉप के लिए मेरे लैप्टॉप में HDMI केबल का सपोर्ट नहीं था इस वजे से तो मैं आपको लगा के दिखा देता हूं यह HDMI केबल है और यह मेरा यहां पे डिस्पले है इस वाले लैप्टॉप में तो फिलाल है HDMI केबल तो म मैं लगा देतना हूं आप चेक कर सकते हैं आप डिस्पले हो चुका है मेरा अब देख सकते हैं जो यहां पे डिस्पले है वो यहां पे भी डिस्पले हो चुका है बट अगर मैं इस से कनेक्ट कर रहा हूं तो यह डिस्पले नहीं हो रहा है तो आज मैं आपको यह बताने कैसे दिश्प्लेइश होगा जबकि यह से मैं यहां पर कर रहा हूं तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं यह आप कैसे कर सकते हैं जबकि यह गर आपको sound आय तो पता चल जाय मैं जैसे इसे लगा रहा हूं इसमें तो आप आप देख सकते हैं यह सॉंड कर रहा है यहां पर मैं डिवाइस मेनेजर ओपन कर लिया और अभी कि आप देख सकते हैं यहां पर कुछ भी नहीं है जैसे ही इसको मैं इंसर्ट करता हूं इसमें मैं अभी इसमें इंसर्ट कर रहा हूं और यह देख सकते हैं अभी आगिया यहां पर तो मैं यह दिखा देता हूं आपको यह कैसे होगा तो वीडियो में बने रही है एन तक और वीडियो को इसकीप मत करना छोटा सा प्रोसेस है इसका ड्राइवर है जिसे हमें इस्टॉल कर करना होगा और यह हो जाएगा और सभी को थैंक्यू सो मत जो हमारे 300 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गए हमारे चैनल पर और ऐसे ही सपोर्ट बनाए रखिए आगे बढ़ते हैं आपको सबसे पहले इस वेब साइट पर आजाना है यहां पर आजाना है यहां पर आजाना है और यहां पर डाउनलोड सेंटर पर क्लिक करना है तो आपको यहां पर यूसबी वाले ड्राइवर दिख जाएंगे यूसबी टू वी जी वी जी ए यूसबी 2 एच्डी एमाई ये ड्राइवर दिख जाएगा तो मैं अभी विंडू के लिए डाउनलोड कर लेता हूं इसक बाउनलोड करको के टॉनलोड कर लेते हैं यहां पर सिक्षण के कर लेता हूं और इसका लिंक मैं एक एक दीटिटिसमें भी डालतूंगा को इरहां से नेक्स्ट कर देंगे शिंपल जासे एक आप्लिकेशन इंश्टोल का प्रोसेस होता है वैसे ही है चींपल एंड बी देख सकते हैं चाहिए यह हो गया है अब देख सकते हैं यहां पर हमारा क्वित हो गया है और यह हाँ आप देख सकते हैं तो होना था सब्सक्राइब कर ले और अपने दोस्तों में भी सेयर करते हैं अगर थोड़ी सी भी हिल्फुल वीडियों तो थैंक्यों सो मच